उत्तर प्रदेश के लोकप्रिय उर्जावान मुख्यमंत्री, भायोगी आधितनाजी, तणाटरका के मुख्यमंत्री, सिद्धा रमयाजी, केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी, हर्दिपसी पूरी जी, विके सींजी, कौशल किसोर जी, अन्य सभी वरिष्ट महनुभाव, और विशाल संख्या में पतारिया हुए, मेरे परिवार जनों। आज पूरे देश के लिए, एक आईतिहासिक छन है, आज भारत की पहली रेपिड रेल सेवा, नमो भारत ट्रेन, राष्ट्र को समर्पित हो रही है, आरंब हुई है। लगभग चार साल पहले मैंने बिल्ली, गाजियाबाद, मेरट, रीजनल कोरिडोर पोजे की आधार सिला रखी थी। आज, साहिबाबाद से दुहाई डिपो तक उस हिस्से पर नमो भारत का संचालन शुरू हो गया है। और मैंने पहले भी कहा है, आज भी कहता हूँ, जिसका सिलान्यास हम करते हैं, उसका उद्गाटन भी हम ही करते हैं। और ये मेरेट वाला हिस्सा एक साल, देड़ साल के बाद पुरा होगा, उस समय भी मैं आपकी सेवा में मौझूद रहूँगा। अभी मुझे इस अती आधुनिक ट्रेंग से यात्रा का भी अनुभव मिला है। मैंने तो बचपन रेलिवे प्लेटफर्म पर बिताया है। और आज रेलिवे का ये नया रूप मुझे सबसे ज़्यादा आनंदित करता है। ये अनुभव प्रफुलित करने वाला है। आनंद से भर देने वाला है। हमारे यहाँ नवरात्री में सुभकारिय की परंपरा है। देश की पहली नमो भारत ट्रेन को भी आज मा कात्या यनी के आशिरवात प्राप्त हुए है। और ये भी बहुत विशेष है कि इस नई ट्रेन में ड्राइवर से लेकर तमाम कर्मचारी महिलाए हैं। ये भारत की नारी शक्ति के बढ़ते कदम का प्रतीक है। मैं दिल्ली, NCR और पसीमी UP के सभी लोगों को नवरात्री के पावन परवपर मिले इस उभार के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं। नमो भारत ट्रेन में आदुनिक्ता भी है, गती भी है, अदुबुत स्पीड भी है। ये नमो भारत ट्रेन नए भारत के नए सभर और नए संकल्पों को परिशबाशित कर रही है। मेरे परिवार जनों, मेरा हमेशा से मानना है कि भारत का विकास राज्यों के विकास से ही संभव है। अभी इस समय हमारे साथ करणा टका के मुख्यमंत्री चिद्धा रमयाजी भी जुड़े हुए है। आज बैंगलूरू में मेट्रो की दो लाइनों को भी देश को समर्पित किया गया है। इससे बैंगलूरू के आईटी हप की कनेक्टिविटी और बहतर हुई है। अब तो बैंगलूरू में हर रोज लगबग आठ लाख लोग मेट्रो से सफर कर रहे हैं। मैं नई मेट्रो सिविधा के लिए बैंगलूरू के सभी लोगों को भी बहुत बहुत बदहाई देता हूँ। मेरे परिवार जनों 21 सदी का हमारा भारत आज हर सेक्टर में हर छेत्र में प्रगति की नई गाथा लिख रहा है। आज का भारत चंद्रयान पर चंद्रयान को चंद्रमा पर उतार कर दुनिया में ये हिंदुस्तान छाया हुआ है। आज का भारत जी ट्वेंटी का इतना शामदार आयोजन करके दुनिया के लिए आकर्षन का उत्सुकता का और दुनिया का भारत के साथ जुड़ने का एक नया अवसर बन गया है। आज का भारत एशियन गेम्स में सो से जाना मेडल जीत कर दिखाता है। और उसमें मेरा उत्तर पुदेश भी होता है। आज का भारत अपने दम पर फाइव जी लॉंच करता है। और उसे देश के कौने कौने में ले जाता है। आज का भारत दुनिया में सबसे जाधा डिजीटल लेन देन करता है। जब कोरोना संकट आया तो भारत में बनी वैक्चिन ने दुनिया के करोड़ों लोगों की जान बचाई। बड़ी बड़ी कमपनिया आज भारत में मोबाइल और टीवी लैप्टॉप कम्पूटर ये बनाने के लिए हिंदुस्तान आ रही है। आज भारत लड़ा को विमान बनाता है। लड़ाओ को विमान के साथ साथ समंदर में तिरंगा फैराने वाला विक्रान जहाज भी बनाता है। और जो आज